हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल कूल बॉय कुल वीडियो ये वीडियो जो हमारे सीटी मेंस की प्रैक्टिस सेट कीजिए उसका पांचवाँ प्रैक्टिस सेट है इससे पहले चार प्रैक्टिस सेट आपको करवा चुके हैं और इनकी प्रस में आपका खराब नहीं करेंगे वीडियो आपको काफी पसंद आ रहे हैं जो पहले वाले हमने डाले हैं नए पैटरन के उपर आधारित है यह वीडियो ठीक अच्छा है आप मैंस सीटी मैंस की तियारी करने हैं चाहिए ग्रूप डी एक्जैम की तो उसके लिए काफी इंपोर्टेंट होने वाले हैं दोस्तों वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखा करें ठीक और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से चैनल के साथ जुड़ जाए साथ में नोटिपिकेशन डिंग का उप्सन जो आता उस पर भी कलिक कर ले इससे क्य देखे असोक के धम का मूल संदेश क्या है तो इसका जो मूल संदेश था वो क्या था देखे देखे जो परसनों जो सभी संदेश हैं असोक के धम में नहीत है ठीक है तो देखे राजा के परतिवफादारी सांति और इंसा बढ़ों का सम्मान दार्मिक सहन सिलता ठीक है तो राजपूताना की देशी रियास्तों के साथ 18178 की अधिनस्त संदी की बात्चीत की थी तो ये किस ने की थी चार्ल्स मेटकोफ ठीक है गवर्नेर जनरल थी चार्ल्स मेटकोफ राजपूतों की जो देशी रियास्त थी उनके साथ 18178 की जो अधिनस्त संदी थी उसकी सब बाताना सबसे बड़ा गर था इन में से कौन सा नहीं है तो देखें बात каналना चाहर प्राचिन सेरilen जोसब बड़ा थहे उनका सबसे बड़ा गर था इसमें स्रिलंका नहीं है दोस्तों क्होंसा ऑप्शन नहीं सिर了 का नहीं है बाक्की उप्शन जो बजगे मिस्टर मेसो पोटामिया भारत तीनों की तीनों इसमें सामिले भारत की मुख्य भूम्मी का दक्षिन तम अक्सांस क्या है तो यह हो जाएगा आपका ओप्शन डी आठ डिग्री च्यार एन नौर्थ अक्सांस ठीक है रज्यसभग का पदेन सभापती कौन होता है यह क्यूस्चन आपके लिए है क्योंकि अगर आपने इससे पहले वाला वीडियो देखा होगा तो आप इस क्यूस्चन का आसान निसांसर दे देंगे ठीक है इससे हमें पता लग जाएगा आपने पहले वाला वीडियो देखा या नहीं दे kole डूसरा है तिंसु, 65 में दोस्तों, यह important है, याद रखने होती है, ठीक है, मुद्रास्पिति के समय के दोरान कर की दरों में निमन लिकित मेंसे क्या होगा, जब मुद्रास्पिती होगी तो करकी जो द्रें हैं उनमें वर्दी होगी दोस्तों ठीक है यह उप्सन होजाएगा उसके बद नेक्स्ट है विपनन मिस्ट्र परिवर्तन सील के निमन चयार नियंतरक में से कौन सा उत्पाव की बहुतिक विशेशता है और उस उत्पाद के परियोग से समन्दित लाब के साथ वह अवहार करता है कौन सा होजाएगा उपसे नहीं होजाएगा प्रोड़क्ट मिक्स उत्पाद मिस्रन ठीक है बदार्थ के दुआरा उस्मा के स्थानंतरन की परिक्रिय जो करनों के बीना वास्तविक गतिमान होगे हो कहलाती है क्या कहलाएगी चालन ठीक है उस निमन में से किस योगिक में उस्तर कौंत नंक है तो यह होता है दोस्तो एथेनल में ठीक है, एथेनल जो योगिक होता है, इसमें उस्तर क्या होता है क JAC पाई जाता है ऐत ही जो है वह एक एलकोल है». यह भी आण रखना है ठीक है इसका उप्योग जो है वह वरनिष, पोलिमें, द्वाओं के गोल, कॉल किस चिकितसक ने दर्शाय की रख्त को सरीर में हर्दे द्वार पंप किया जाता है किस ने दर्शाय था ये दर्शाय था विलियम हारवे ने ठीक है और एड़वर्ड जेनर जो इन्होंने चेचक के टिक के जो उसका उसकर के था और जो William Osler है इनको आदूनिक चिकितसा का पिता कहते है ठीक है और जो Elizabeth Blackwell है ये सविंक तो राज जी अमरिका से चिकितसा के चैतर में सनात्तक की उपा दिलेने वाली पहली महिला थी ठीक है उसके बाद पीडियेफ पीडियेफ की क्या फुल फॉर्म होएगी पीडियेफ की भी पोर्टेबल डोकुमेंट फॉर्मेट सी ओप्सन हो जाएगा ठीक है बार बार जो हम कहते हैं कि पीडियेफ डाउनलोड कर लिजी टेलेग्राम से तो पीडियेफ उसकी फुल फॉर्म होते है portable document format उसके बाद कारिये विशलेशन की तैयारी को सामिल करते हैं कौन सामिल करते हैं कैस ठीक है सी ओप्शन हो जाएगा इसका कैस जो एक memory है जिसे semi conductor memory भी कहते है ठीक है जो program के बीच स्तापित की जाती है उसके बाद नेक्स्ट है हमारे राष्ट्य परतिक के नीचे कौन साधर्स वाक्या समाविष्ट किया गया है तो वहां पर लिकाउता है सत्य में उजयते दोस्तों ठीक है इंपोर्टेंट है इससे question पूछ लेते हैं भारत का जो राष्ट्य चिन है वो सारनाथ की असोक स्तम से लिएगा है पहली बात तो यह है ठीक है और मूल स्तम में जो शिर्ष है वहां पर च्यार सिंग है जो एक दूसरे के और पीठ किये हुए है पट्टी के मद्य में दरम चक्कर है चक्कर में 24 तीलिया है जो 24 गंटों का परतीक है ठीक है बारत सरकाने असोक स्तम को राष्टे चिन के रूप में 26 जनुवरी 1950 को अपना है था चकर के दाई और एक सांड कर्षी परदान अध्योस्ता का परतीक है चकर के बाई और एक गोडा जो की अद्मे सक्ति जिवा गती सिलता का परतिक है पलक के नीचे मुंडकोप नीशद का सूत्तरवाक्य सत्य में उजयते देवनागरी लिपी में अंकित है जिस कार्थ क्या है सत्य की ही विजय होती है ठीक है तो इस क्यूस्चन से रिलेटिड मेरे हिसाब से कोई क्यूस्चन नहीं बचा जो किस जिले से प्रकासित होता है यह होता है दोस्तों रोत्तक से ठीक है इंपोर्टेंट है और कब से वाई यह 1923 से हुआ है ठीक है न यह भी इंपोर्टेंट बहुत बहुत है किसने किया था सिरी नाम सर्मा ने किया था परसिद कुरुक्षेत्रियुद मावार्थ के सियासन के लिए लड़ा गय था किसके सियांशन के लिए हश्टीनापूर के सियांशन के लिए हरियाना की निमन लिखित कवियों में से किसने बुदान आंदोलन में बाग लिया तो बुदान में बाग लिया था किसने बाई परमानंद ने D-Option हो जाएगा 1857 स्तावन का जो सेनिक विद्रो है हरियाना में किस तल पे हुआ तो यह वह आपका उप्चन सी हो जाएगा अंबाड़ा के अंदर ठीक है उसके बाद निमन में से हरियाना के किस जिली के सूरन परस्त यहनी गोल्ड पहले इसका जाता है किसको बोलते हैं यह बोलते हैं सोनी पत को सूरन परस्त ठीक है सूरण प्रस्त उसके बाद नेक्स्ट है हर्याना की जो नर्ते सेली है जो यूवा व्युवाइद महिलाओं के माथ्य पर पहने जाने वाले अबुशंगा परती को उसे का जाता है कौन सी है यह गुमर ठीक है कुरुख चैतर को किसके पहले सलोक में द्रमश्यातर कर्मचेतर कुरुख शैतर के रूप में वर्णिद किया गया है निमन मेंसे किस जानवर को गुगा नौमी ते ओहर के उत्सव situations के रूप में पूजा की जाती है गुगा नौमी में की जाती है सौंप् की सच्चर जो फार्मूला है इसके अनुसर हरियाना को कितने बखों में जिले जित किया गये था यह किया गया था दोस्तों दो बागों में कब आता सचर फर्मुला उनी सो उने इंचास में पेस किया गया था ठीक है यह इंपोर्टन था उसके बाद नेक्स्ट है निमन में से कौन सी प्रवत स्रंखला हर्याना के उत्तर पूरों में श्ती थे हर्याना के उत्तर पूरों में दोस्तों शिवा लिक रेंज ठीक है निमन में से कौन सी नदी उत्री हर्याना में बहती है उत्री हर्याना में आपके गगड अकडा नदी जो हो बहती है ठीक है उसके बाद है यमना नदी हर्याना राजेगी किस सीमा पर बहती है जो कि यम्ना नगर करनाल पानिपत सोनिपत इन जिलों में हरियना पंचाहती राज अधिनियम 1904 में सही उत्तर पैचानी है तो कौन सा हो जाएगा दारा 212 जोर राज्य चुनाओ आयोग के निर्मान से समंदित है ठीक है उसके बाद हरियना पंचाहती राज अधिनियम 1904 में मिनिमन लिखित में सही उत्तर पैचान कीजिए तो इन में पैचान नहीं कौन सा देखे पहला उप्शन हो जाएगा सही अध्य जो एक सेक्स यानि बीस है रशले है चुनाओं में से समंदित प्रावदानों से समंदित है बिलकुल सही है यह उप्शन आपका सही आंसर हो जाएगा उसके बाद हरियना में 25 राज का दूसरा स्टर निमन लिखित में से कौन सा है तो पंचाहती राज का जो दूसरा स्टर है वो आपका पंचायत समीथी है दोस्तों तीक अरियाना में जो पंचायती राज है वो तीन सत्रों में बटा हुआ Such A सबसे नीचे तो है ग्राम बंचायत उसके उपर है पंचायत समीथी और सबसे उपर हैं जिला परिश्ट यह इंपोर्टेंट है रियाना की जो मुख्या खरीब पसल हो कौन सी हो जाएगी चावल हरियाना का कौन सा जिला गेउ का सबसे बड़ा उत्पादेगा गेउं की बात की जाए तो गेउं का सबसे बड़ा सिर्षा उस्तम दक्स्ताव材 वाली सीचाई पड़ना ले कौन सी हो जैगी जो ड्रिप सिस्टम होता आपका ओप्सन डी जो है यह सही हो जाएगा ड्रिप सिस्टम हर्याना से निमन लिखित में से कौन परमवीर चक्कर विजयता है तो कौन है यह आपके मेजर होश्यार सिंग सरुनिम चत्रबूज का समंद किस से है यह समंद हो जाएगा आपका उप्सन भी सड़क यह जाना से हर्याना का जो मुख्यराष्टी राजमारक एनस्टेन है वो कहां से कहां जाता है एनस्टेन की बात की जाए तो दिल्ली से शिर्षा ठीक है यह यहां पर सही हो जाएगा ज जोगी लगवग 403 किलोमेटर चत्र में विश्टी थे और कहां का ओके जाता है दिल्ली बादरगट रोत्तक मेहम असी इसार अग अग्रोहा बोडोपाल फते अवाद शिर्षा डववाली अभवार ठीक है यहां से अरियना के जिले में काले सर वन्ने जीव अब्यारन है का यह मुनानगर में दोस्तों कि उसके बाद नेक्स्ट है कि 2021 तक चेत्रबल की दर्ष्टी से बारत में अरियना का कौन सस्तान है यह आपका बीस वां स्याम सत्साई जो किसकी रचना है कफी फार रिपीट भी हुआ है यह किसन तो यह है तुलसी राम सर्मा की अरियना में नि अरिजनिंग आप खुद करके देख लें पीडियाफ आपको टेलिग्राम गुरूप पे मिल जाएगी वहां से देख लीजिए ठीक है उसके बाद बात करते हैं हिंदी की हिंदी में यह पैराग्राफ आप पढ़ लेना ठीक है पीडियाफ मिल जाएगी उससे मैंने पढ़ आपका जो डी है देख लें यहां से डी उप्शन अंग्रेजी या किसी पास्चात्य साहिते आथवा बंग साहिते के वर्तमान स्थिती की कुछ भी जानकर रखने वाले तो सुनते ही समझ जाएगी कि यह सब्द मिस्टिसिजम के लिए नहीं आया है ठीक है चायावाद ना जैसा करोगे वैसा बरोगे में सवर नाम कौन सा है तो सीदी सी बात है यह हो जाएगा आपका कौन सा संब्द वाच्चा जैसा करोगे वैसा बरोगे संब्द हो ठीक है सुद्ध वर्तनी आशिरवाद आपने बताना कौन सा सही हो जाएगा ओप्शन ए जो बिल्कुल यहां किस विरामचीन का प्रिओ ना सिट का हुअ इन में से कौन सा उपसर्क जो अरबी या फार्शिका है इस निरी कि रख्षय करने वाला कोई वीर बचाई है कि किस परकारका वात्या है तो यह हो जाएगे आपका कौन सा प्रसन वाइच्च क्या आगया न यहां पर तो कौन yapmış हो गया परसन वाट भूं सकडूरक दो सको निमल कहत less सबत तीनो की तीनो औरुन के परियावच्ची ठीक है असीम सबद का विलोम कौन सा होगा असीम का विलोम होगा ससीम B option गोडों का गर कितनी दूर इस लोगोक्ति का सही अर्थ वता है क्या मतलब होता है करमत वक्ति के लिए सफलता सरल होती है क्या बोलते हैं उसको गोडों का गर कितनी दूर इन में से सुद वक्ति के आपने सरना है तो बात करें इन में से option C की आज बेहद सर्दी है ये तो बिल्कुल सही है बाकी जो सारे है ये असुद है आपके ठीक है अब इंगलिस यहाँ पर लिजिए ठीक है मातमा गांदी वाज बोर्न पहले में क्या जेगा ओन इसमें आजेगा ओन बोर्न एक्टूबर 1889 टुक्रम चंद पुतली बाई यहां पी क्या जेगा ॥ की आजेगा पोर बंदर काँ पे जन्म होँग था पोर बंदर में After completing his study in England, he dashed, he went to Poma, he went to South Africa, when he suffered discrimination, he started the civil rights. उसके बाद फिफ्ट जो है इसमी क्या आजाएगा, फॉर सीविल राइट्स, फॉर आजाएगा इसमी, ऑफदा इंडियन कमुनिटी, ठीक है, तो यहां फे करवा चुके हैं इनको, फॉर तक उसके बाद, स्लेक्ट दा, Most Appropriate Synonym of the Given Word, Plead, PL, EAD, इसका क्या मतलब होता है, इसका जो मतलब होता है, वो निवेदन करना होता है, दोस्तों, क्या होता है, निवेदन करना, तो इसका सिनोनियम यानिकी सेम मीनिंग, समानार्थी, तो क्या हो जाएगा, A Option हो जाएगा, रिक्वेस्ट, ठीक है, निवेदन क करना का request ही होता है, Select the most appropriate, अन्टोनियम आपके बाद, विपरी तार्थक बताना है, विटल, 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 तो इसका क्या मतलब होता है, विटल का होता है, अतिया हो से क्या फिर महतवपुरण, ठीक है, तो कौन सा उप्शन हो जाएगा, महतवपुरण का अपने विपरी बताना है, Release someone from a duty or obligation, किसी को duty से छोड़ना या obligation करना, तो क्या हो जाएगा, इसका मतलब यहां भी क्या है, ओप्शन B जो है, एक्जोनरेट, ठीक है, यानि मतलब, इसका मतलब होता है, निर्दोसी ठहराना, या फिर विमूक्त करना, ठीक है, उसके बाद है, Select the incorrectly spelled, जो गल् कौन सा उप्शन हो जाएगा, D-I-S-O-B-E-D-I-E-A-E-N-T, Disobedient, यह स्पेलिंग जो यहां पे गल्त हो जाएगी, सही कहाने चाहिए, D-I-S-O-B-E-D-I-E-N-T, A नहीं आएगा, ठीक है, बाकी सही है, तो B-Option हो जाएगा, ठीक है न, Disobedient, किसको बोलते हैं, यह बोलते ह कारी होता है उसको, आग्या कारी नहीं, आग्या नहीं मानने वाले को, डिस आगे नहीं, आग्या नहीं मानने वाले को, Select the incorrectly spelled word, जो गल्त है, इन में जो बताना है, तो B-Option की बात करें, T-A-C-L, Tackle is misspelled word है, इसकी सही spelling होते है, T-A-C-K-L-E, ठीक है, T-A-C-L-E, Tackle, इसका मतलब होता है, कोई निप्टारा करना है, कोई सुल जाना, काबू में करना, ठीक है, उसके बाद है, the following sentence has been split into four segments, तो grammatical जो error है, वो आपने बताना है, do you know why, a number of people prefer to shop online nowadays, तो इसमें कौन सा गल्त होजएगा, B-Option देखिए, यहां पर क्या जोएगा, आपका, प्रेफर to shop, इसकी जिगाए पर आना चीए, प्रेफर, प्रेफर दे रहा है, इनोंने प्रेफर नहीं आएगा, प्रेफर आएगा, उनली प्रेफर to shop, उसके बाद next है, यहां पर अपने फिरिंदा ब्लेंक है, उसमें क्या आएगा, he ran towards his mother death and hugged her, तो इसमें आजेगा, गेली, G-A-I-L- गले से लगाया, select the option that expressed the passive voice बताना है, यहां पर, Erwin delivered the packet at the address given by Asa, तो इसका क्या आजेगा, the packet was delivered by Erwin at the address given by Asa, भी option हो जाएगा, उसके बाद है, select the correct indirect form of the given sentence, कौन सी हो जाएगी, Mother said to me, enjoy your vacation with your friends, तो इसका आजेगा, option D, Mother told me to enjoy my vacation with my friends, ठीक है, D option हो जाएगा, last question आजगा, sentence of a paragraph are given below, तो यहां पर जो meaningful and coherent paragraph है, तो इसका क्या आजेगा, option इसको अपने हिसाब से लगाना है, पहले कौन सा आएगा, फिर कौन सा आएगा, ठीक है, उसके हिसाब से, तो सही करम हो जाएगा, इसका option, कौन सा, यहां पर बात करें, तो option B हो जाएगा, ठीक है, B, sorry, D option, B, A, D, C, ठीक है, सबसे पहले, B, फिर A, फिर D, और फिर C, ठीक है, इम्पोर्टन्ट है, यह था आज का वीडियो, इसकी जो PDF है, आपको टेलिग्राम गूरूप पे म इस वीडियो को सेर भी करें, दने वाद,